जय माता दी। ओम नमो शक्ति शिवाय, ओम नमः शिवाय। हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में DM ki energy, आजकल की energy क्या चल रही है और universe के मैसेजेस जो मिले हैं इस जर्नी को लेकर, वो सारी चीज़ें मैं आपको अभी एक्सप्लेन करने वाली हूँ। बहुत ध्यान से सुनना है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बार बता दूँ कि कल का वीडियो और परसों का वीडियो भी आप ज़रूर देखिए ताकि आपको बहुत सारी क्लैरिटी मिले। बहुत सारी चीज़ें हैं जो परसों के वीडियो में तो आपको पता है कि डायरेक्ट माँ दुर्गा और शिव शंकर भगवान के मैसेजेस हैं डायरेक्टली, ठीक है, जो, अ, उसी वक्त आए हैं जब मैं आपके वीडियोस बना रही थी। अभी जो है कुछ dream मैसेजेस भी है इसमें, जो कि आपको मैंने कल बताया था, उसका थोड़ा सा कंटिन्यूएशन है। बहुत सारे तूफ़ान आने वाले हैं, ध्यान रखो, बहुत सारे तूफ़ान स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड। आपको भगवान से कितना प्यार है ये एक एग्ज़ाम है। अभी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं भगवान से प्यार का, आप स्पिरिचुअलिटी में और इनर वर्क में कितने कितने अच्छे से आगे बढ़ पाओगे उस विषय पे लेकर आपके अभी एग्ज़ाम होने वाले हैं, सबके एग्ज़ाम होने वाले हैं। ये एग्ज़ाम आपके जो भी इस धरती पे किसी भी रूप से आपको डगमगाने की डगमगाहट होंगी, डेफिनेटली आपका आत्मविश्वास डगमगा सकता है, परेशानियाँ आ सकती है आ, और कष्टकारी हो सकता है। ये परिस्थितियाँ जो होंगी, ये सिचुएशन जो होंगी, बहुत बड़ा बदलाव आपके लाइफ में लेके आएँगी, जो कि अगर आपने इसको समझ लिया, सावधानी से अपने कार्यशास्त्र को, कार्यक्षेत्र को बढ़ाया, अपने हार्ड वर्क को करते रहे, अपने परिश्रम को करते रहे, तो डेफिनेटली ये जो बदलाव आपके लाइफ में आएगा, ये बदलाव आपको ज़रूर सफलता ही देंगी। ये स्पिरिचुअलिटी से दूर करके आपको दिखाया जाएगा कि आपको कितना इम्पोर्टेंट है ये जर्नी, आपको समझ में आएगा। कितना भी तकलीफ आ जाए, कितना भी कुछ आ जाए, आप बिना डगमगाए जब आगे बढ़ोगे। अगर आप कुछ परिश्रम कर रहे हो, कुछ चीज़ें कर रहे हो, इच्छा अनुसार उसका फल नहीं मिल रहा होगा काफ़ी लोगों को। काफ़ी लोगों को काम के अनुसार कम, उम, अड़चने आएँगी, थोड़ी बहुत अड़चने ज़रूर आएँगी। इस बीच में अड़चने आने की पूरी, अ, पूरी चीज़ें हो रही है ऑलरेडी काफ़ी लोगों के साथ में ये, लेकिन डेफिनेटली ऐसा है कि, अ, सक्सेस पॉजिटिवली आपकी तरफ आएँ, आएगा जब आप हौसला और हिम्मत बढ़ाए रखोगे। आपको फ्रीडम मिलेगा, आप की स्ट्रेंथ बढ़ेंगी, आप स्ट्रांग बनोगे और उत्साह के साथ में जब अपना काम करोगे तो डेफिनेटली वो चीज़ें आपको ज़रूर मिलेंगी।
तो ये चीज़ universe की तरफ से स्ट्रांगली मुझे आया, जो कि आपको बताना था। आ, हो सकता है कई बार प्रेम और खुशियाँ से थोड़ा सा आपको ना मिल रहा हो, लेकिन वो मिलेगा ज़रूर आपको। प्रेम और खुशियाँ पूरी तरह से मिलेंगी जब आप अपने परिश्रम को, अपने कार्य को ना रोकते हुए विश्वास के साथ में universe की तरफ विश्वास रख कर आगे बढ़ोगे। Is very important कि आपकी म, uh, मनो मनो आवश्यक आवश्यकताएँ या मनोस्थिति जो है, मन की आ, मन का जो सामना है वो कई चीज़ों के लिए करना पड़ सकता है, लेकिन आप जब universe पे भरोसा रख कर एक नए जर्नी, ये जो जर्नी है इसमें मुझे ऑलरेडी बहुत कुछ दिया है, हमको ऑलरेडी बहुत कुछ दिया है, इतना जो नॉलेज मिला है इस जर्नी के थ्रू ही मिला है। इस जर्नी में universe ने हमेशा हमें सपोर्ट किया है, हमें सिखाया है, सेल्फ इंडिपेंडेंट बनाना सिखाया है, हमको सेल्फ लव करना सिखाया है, सेल्फ ग्रोथ करना सिखाया है, मेंटली स्टेबिलिटी सिखाया है, हर तरीके से और बहुत कुछ सिखाया है। और जिससे हम और फाइनेंशियली भी काफ़ी लोग ग्रोथ कर रहे हैं, अपने काम कर रहे हैं, अपना सब कुछ कर रहे हैं, सारी चीज़ें सिखाई universe ने। तो ये चीज़ें कंटिन्यूएशन में मेहनत करते रहना है, मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा। ये जो बदलाव होने वाला है, बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है लाइफ में, और ये जो बदलाव होगा वो सफलता को ही देगा आपको। आपके पार्टनर आपके तरफ देखते हैं आप किस प्रकार से सेल्फ लव कर रहे हैं, कितनी भी मुश्किलें आए फिर भी आप इतना स्ट्रांगली आगे बढ़ रहे हो, ये सारी चीज़ें वो ऑब्जर्वेशन कर रहे होते हैं, डायरेक्टली भी इनडायरेक्टली भी। आपकी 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 बात उनसे हो रही है, आपकी बात नहीं भी हो रही है तो भी वो आपको पूरी तरह से एनर्जेटिकली भी फील करते हैं कि आप अपनी हिम्मत को कैसे आगे बढ़ा रहे हो, कैसे हर चीज़ को आप सॉल्व कर रहे हो। ये जो बदलाव आने वाला है ये बहुत बड़ा बदलाव है, बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है अभी। ये जो बदलाव है, जिनकी भी जो भी कुछ कर रहे होंगे आप लोग, आप लोग फाइनेंशियली ग्रोथ के लिए कर रहे होंगे या फिर अपना जो एक्शन है कुछ भी कर रहे होंगे, उसमें थोड़ा सा रुकावट अभी प्रेजेंट में आपको फील हो रहा होगा काफ़ी लोगों को, या फिर कुछ दिनों के लिए आपको लग सकता है। लेकिन जब आप विश्वास के साथ में आ, कुछ अच्छे काम करते हुए, अच्छे कर्म करते हुए, दूसरों की मदद करते हुए, और किसी की किसी की हेल्प लेनी पड़ सकती है इसमें, कोई आपकी मदद कर रहा हो ऐसा भी हो सकता है, तो उस स्थिति में आप जो भी करोगे बहुत फास्टली आगे बढ़ोगे, जर्नी में बहुत आगे बढ़ोगे, डेफिनेटली बढ़ोगे जब आ, ये जो बदलाव है इसको स्वीकार करोगे। इस स्वीकार करना पड़ेगा। जितने भी कार्मिक लोग होंगे हमारे लाइफ के, कार्मिक लोगों के वजह से बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, प्रॉब्लमेटिक हुई हो, लेकिन अब वो चीज़ें निकलते हुए दिखाई दे रही है। अब वो चीज़ें ज़रूर निकलेंगी जब आप परिश्रम इनर वर्क प्रॉपरली करते रहोगे, किसी के किसी की हेल्प से, किसी के अंडर, किसी के किसी से जानकारी अगर प्राप्त करनी पड़े तो करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अगर कुछ समझ में नहीं आया तो you can help to others and also help to you, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लो वाइब्रेशनल लोगों के साथ में कांटेक्ट में रह के गलत करो। यहाँ पे क्या होगा कि जब आपका ये जो बदलाव होगा वो इस प्रकार से होगा कि आप खुद अपने DM को एजुकेट करते हुए दिखाई दे रहे हो। यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको फ़ोटो कि यहाँ पे कुछ पढ़ा रही है DF अपने DM को, है ना, ऐसा एग्जाम्पल यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे एक्चुअल में ऐसे पढ़ाते नहीं हैं, ऐसे नहीं पढ़ाएंगी DF. एक्चुअली स्पिरिचुअलिटी क्या होती है और अपने लाइफ की ग्रोथ कैसे करनी है, पर्पस क्या है, ये सारी चीज़ें आपको देखकर सीखेंगे आपके DM. डेफिनेटली सीखते हुए और बड़े इंटरेस्ट के साथ सीखते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और एक नई सोच, एक नई उमंग आपके लाइफ में आएंगी। यहाँ पे प्रेगनेंसी का फ़ोटो दिख रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि प्रेग्नेंट होने वाले हो, इसका मतलब ये है कि आपके लाइफ में कुछ नई शुरुआत होने वाली है। आपके लाइफ में जो बदलाव होने वाला है उस बदलाव को आपके DM भी स्वीकार करते हुए दिखाई दे रहे हैं। dream मैसेजेस भी बहुत सारे थे जिसको मैंने डिकोड करते हुए आपको समझाने की कोशिश की है और आगे भी बता रही हूँ। तो आप ना, जो लोग बहुत मेहनत कर रहे थे काफ़ी वक्त से और जिनको फल नहीं मिल रहा था, जिनको भी फल नहीं मिल रहा था, जिनको भी रुका हुआ सा लग रहा था, जिनको भी स्टक फील हो रहा था, जिनको भी बहुत तकलीफ सी फील हो रही थी, वो लोग भी अब आगे बढ़ेंगे। वो लोग भी अभी जब मेहनत करेंगे तो उनको सफलता चूमेंगी, उनके कदम डेफिनेटली चूमेंगी। उनकी नई शुरुआत होने वाली है, नई चीज़ें स्वीकार होंगी, नई चीज़ें DM भी करने वाले हैं, नई चीज़ें आप भी करने वाले हो। सब कुछ नया होगा जब आप इस इस सिचुएशन से बाहर निकलोगे। अभी कुछ वक्त के लिए कुछ चीज़ें आपको डिसबैलेंस लग सकती है, कुछ चीज़ें आपको रुकावट अड़चने भी लग सकती है, लग रही होंगी काफ़ी लोगों को ऑलरेडी, या कुछ दिनों के लिए और लगेगा। ये मुझे जहाँ तक energy पीक हो रही है पंद्रह बीस दिनों तक के हो सकती है, ये एक महीना तक के भी जाती है ये energy. तो ये ये energy जो है ज़रूर, लेकिन आपको सफलता भी देंगी। ये energy जब बदलाव बदलाव को स्वीकार करोगे और ये चीज़ों को एक्सेप्ट करोगे तो डेफिनेटली ये बदलाव आपके लाइफ में पूरी तरह से सक्सेस, आपने जितना भी कार्य किया है, जितना भी मेहनत किया, उसका रिजल्ट उसका रिजल्ट भी मिलते हुए दिख रहा है। और यहाँ पे साथ में कार्मिक कार्मिक बर्डन्स, कार्मिक चीज़ें का भी रिलीज़ होते हुए दिख रहा है। और एग्ज़ाम्स और एग्ज़ाम्स भी हो रहे हैं, काफ़ी लोगों के एग्ज़ाम्स होंगे इस वक्त। एग्ज़ाम जो मैंने बताया इससे पहले किस प्रकार के एग्ज़ाम होंगे, स्पिरिचुअलिटी से कंपेयर किया जाए, स्पिरिचुअलिटी से दूर करने की कोशिश करेंगी, जिसमें कि आपको हो सकता है कि मो, माया मोह में फंसा दिया जाए, है ना, इस तरह से कि जो चीज़ें धरती पे जो आवश्यकता नहीं है, माया मोह जिसे हम समझ रहे हैं, उसी चीज़ में फंसने की कोशिश कर सकते हो आप, धन दौलत के पीछे भाग सकते हो स्पिरिचुअलिटी से दूर होके, ऐसा भी हो सकता है। या फिर वो सारी चीज़ें जो universe ने ऑलरेडी दिया है वो सारी चीज़ें आपसे छीन कर कि हाँ फिर ये हो सकता है कि हाँ कि कुछ नहीं है बाबा, मतलब रुकावटें और तकलीफ़ें ज़रूर आएंगी, ज़रूर आते हुए दिख रही हैं, लेकिन आप उसमें सक्सेस भी ज़रूर होंगे। आपके DM और आप दोनों भी अच्छी तरह से प्रोटेक्शन ज़रूर लीजिए, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आप अपने पार्टनर के लिए प्रोटेक्शन अवश्य लीजिए इस टाइम पे तो और ज़्यादा, वैसे तो कभी भी छूटना नहीं चाहिए प्रोटेक्शन का, ध्यान रखिए प्रोटेक्शन कभी आपका छूटना नहीं चाहिए, डेफिनेटली लो। और काफ़ी लोगों ने मेरे मेरे guided meditation लिए हैं और उनको पूरा पूरा फ़ायदा मिला है। इससे पहले के जो दो वीडियो मैंने बनाए हैं ना dear friends, millions viewers views के लायक है वो वीडियो। ऐसे भी बहुत सारे कमेंट आए कि ये सबको पहुंचना चाहिए, ये जो इससे पहले का वीडियो, तो सब तक के जो अपने twin souls तक के तो भी पहुँचे हैं ना, सब तक के क्यों पहुँचे, मैं वो वाले वीडियोस नहीं बना रही हूँ, मैं ट्विन तक ही पहुँचे इतना ही मैं चाहती हूँ अभी ये वाले चैनल में तो, है ना। तो वो सभी ट्विंस तक के पहुँचे, इसका ध्यान रखो। आप शेयर कर सकते हो, अगर आप किसी ट्विंस को अपने सोल सिस्टर एंड ब्रदर्स को शेयर कर सकते हो, अगर पता है तो आप शेयर करो, सबको बताओ। इसके पहले का जो वीडियो है ईगो शट डाउन का, कै-, कैसे ओवरकम करें हम ईगो से, और प्रेजेंट energy के हिसाब से थोड़ी जिनकी तबीयत ख़राब है वो लोग वो ज़रूर देखें, ठीक है। उसमें मैंने उसका उपाय भी बताया है, तो इस वेरी इंपॉर्टेंट। अब DM की energy आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, तो वो प्रेजेंट में तो देखो, प्रेजेंट में तो उनकी energy ऐसी है कि आप से बहुत सारी चीज़ें सीख कर, वैसे रोमांटिक energy में भी हैं, वैसे तो वो आपको छूना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं, आपकी आवाज़ सुनना चाहते हैं, लेकिन फिर भी उनका भी ट्रांसफॉर्मेशन बहुत स्ट्रांगली चल रहा है। तो उनका जो ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है वो इस प्रकार से चल रहा है कि वह जो उनके घर के आसपास के लोग हो सकते हैं, उनके घर के लोग हो सकते हैं, उनके कार्मिक लोग जो भी हैं, उनके कार्मिक लोग, उनको उनका, अ, उनके साथ में ऐसा बिहेव करते हैं कि बहुत अच्छे हैं, ठीक है। उनके साथ में ऐसा बिहेव करते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं सामने से, लेकिन पीछे से कैसे हैं, पीछे से उनको ना तकलीफ़ देते हैं किसी भी रूप से, उनको पता नहीं होता आपके DM को ये बात। तो जब भी वो पीछे से तकलीफ़ देते हैं तो इनको तकलीफ़ होती है आपके पार्टनर को ना। तो जब वो तकलीफ़ होती है तो उस वक्त एनर्जेटिकली वह कनेक्ट होते हैं अपने, अपने सोल से, तो वह समझ जाते हैं अंदरूनी से, अंदर से कि ये चीज़ ना मेरे साथ में इसीलिए हो रही है क्योंकि इन लोगों की वजह से हो रही है, ठीक है। तो लेकिन जिन, जिन, जिनके पार्टनर ना अपने सोल से थोड़ा बहुत भी कनेक्ट हुए हैं, वो जो है DF बहुत अच्छा इनर वर्क कर रही हैं इसका मतलब, ठीक है। तो वो अपने सोल से कनेक्ट होकर ये जो प्रॉब्लम्स मुझे हो रही है, ये जो तकलीफ़ें मुझे हो रही है, मैं अपने DF से दूर हूँ, इसका कारण क्या है? ये लोग हैं, DF से भी दूर हूँ और इन लोगों के लिए मैं सब कुछ किया हूँ, इन लोगों के लिए सब कुछ किया हूँ, इन लोगों के लिए, और ये लोग चाहते हैं कि मैं कुछ और करूँ। अभी काफ़ी लोगों की डीएम्स की ना मैरिज का भी सिचुएशन चल रहा है कि उनके घर में मैरिज करवा दे, ये कर दे, वो कर दे करके सिचुएशंस भी चल रहे हैं काफ़ी लोगों के। और काफ़ी लोगों के ऑलरेडी जिनके मैरिज हो चुके हैं ऑलरेडी, उनके साथ में क्या हो रहा है देखो, ध्यान से सुनो। सबसे पहले जो अभी सिचुएशन चल रही है जिनका कि मैरिज का मैरिज के लिए अपॉर्चुनिटीज़ दिए जा रहे हैं, उनको आ, बोला जा रहा है फिक्स कर देंगे मैरिज या फिर कर दिया है। इस सिचुएशन में जो लोग हैं, जो डीएम्स है इस सिचुएशन में, वो एक्चुअली तो वो करना नहीं चाहते हैं पहली बात तो कि किसी और से, ठीक है, आपसे बात होती हो या नहीं होती हो, फिर भी वो किसी और से शादी नहीं करना चाहते। अब मजबूरी ये हो जाती है कि वो इमोशनली ब्लैकमेल कर रहे हैं आपके पार्टनर को कि हाँ अगर तुम नहीं करोगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, मैं नहीं रह पाऊँगी, मैं ये कर, मतलब उनकी मम्मी पापा जो है इमोशनली इमोशनली ब्लैकमेल करते हैं ना कि हाँ आ, मेरे मेरे पास में समय नहीं है, मैं ख़त्म हो जाऊंगी, ये हो जाऊंगा, वो हो जाऊंगा, जो भी है उसका उनका अलग-अलग तरीका है। आ, घर में कौन देखभाल करेगा, अगर मेरी अगर उनकी मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है तो घर में कौन देखभाल करेगा, इस तरह के बहुत सारी चीज़ें होती है और अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग चीज़ें होती है, ठीक है। तो मुझे पीक हो रही है तो ऐसी चीज़ें कुछ हो रही हैं उनके घर में, तो उनको फोर्स किया जा रहा है जबकि उनको उनको वो पसंद नहीं है। तो अभी क्या करना है आपको वो मैं आगे बताऊंगी। अब जो ऑलरेडी मैरिड सिचुएशन में है, जो कि आपके पार्टनर ऑलरेडी मैरिड सिचुएशन में अगर है, तो उन लोगों को उन लोगों को भी समझ रहा है कि बहुत तकलीफ़ में है एक्चुअली, वो पहले से ही है, इस वक्त और ज़्यादा तकलीफ़ में, और बहुत बड़ा और बहुत बड़ा चेंज भी उनके लाइफ में आने वाला है, ठीक है। अब जो ऑलरेडी मैरिज सिचुएशन में है उन उन लोगों उन लोगों ने जो मुझे energy universe ने जो कल मुझे रिसीव करवाई थी और मैं बता देती हूँ आप लोगों को, तो उन लोगों ने जिन आ, उनके कर्मा रिलीजिंग का अभी समय है, आप लोग कर्मा रिलीजिंग का क, कर्मा रिलीजिंग का भी करना ज़रूरी है। और उसी के साथ में आपको ऐसे पूरे जितने भी अभी नए पर्सन भी आ सकते हैं जी किसी किसी के लाइफ में, है ना, आपके पार्टनर के ही लाइफ में नहीं बल्कि आपकी भी लाइफ में आ सकते हैं, ठीक है, ऐसा मुझे पिक हो रहा है। तो आपकी भी लाइफ में जो भी आ, आने वाले होंगे वो कार्मिक लोग होंगे जो पिछले जन्म में आपसे कॉन्ट्रैक्ट, आपने सोल कॉन्ट्रैक्ट आप खुद से भी हो जाते हैं, वो मैं उसको डिटेल में कभी बताऊंगी आपको, ठीक है। तो खुद से भी हमने हमने खुद से ही उन लोगों को अप्रोच किया हो या फिर उन्होंने हमें अप्रोच किया हो पिछले जन्मों में, ऐसा कुछ, या फिर वो एनर्जेटिकली कनेक्ट हो गया है किसी रूप से, तो उन लोग की एंट्री ऑलरेडी आपके लाइफ में हो गई है या फिर होने वाली है, तो उन लोगों से भी आपको कर्मा रिलीज़ करना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए तो उनको ब्लेसिंग देनी है, सबसे पहले तो उनको ब्लेसिंग्स ही देनी है, आपको नफ़रत नहीं करना। नफ़रत करके और और हम लोग क्या कर रहे होते हैं, और उनकी और नफ़रत करके या गंदा बोल के या फिर सोच के उनके बारे में बुरा, ये कॉर्ड और कनेक्टेड हो जाते हैं और स्ट्रांगली, और फिर वो टूटते नहीं है जल्दी से। तो इसीलिए नए कर्मास क्रिएट ना करते हुए उनको ब्लेसिंग दीजिए और उनसे सोल लेवल पे होपनोपोनो कीजिए, ठीक है। होपनोपोनो करके कॉर्ड रिमूव प्लग इन करते हैं ना, उस प्रकार से करना है। और माफ़ी मांगनी है, बात करनी है सोल लेवल पे। अगर आपको नहीं समझ रहा है कि कैसे करना है कर्मा, इन लोगों से कैसे कॉर्ड रिमूव करना है, कैसे होपनोपोनो करना है, उसका वीडियो भी बन उसका भी मैंने बनाया हुआ है, ठीक है। Meditation, guided meditation, universe guided meditation है, तो वो भी आप ले सकते हो, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अभी, ठीक है। वो वाला हो गया, वो बहुत पहले से मैंने बना के रखा है, अभी का नहीं है, बहुत पहले से बना हुआ है। और उनकी स्ट्रेंथ बढ़ना बहुत ज़रूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट। उनकी strength strength is very important ना, तो वो वो समझ रहे हैं ऑलरेडी, जो DF अपना इनर वर्क कर रही हैं उनको समझ में आ गया है, आपके पार्टनर को समझ में आ गया ऑलरेडी, वो मैरिड है तो तो उनको समझ में जब आ गया है तो उनकी, लेकिन उनकी स्ट्रेंथ उनकी स्ट्रेंथ को बढ़ाने का काम हम कर सकते हैं क्या, उनको हिम्मत हम दे सकते हैं क्या? बिल्कुल हम सोल लेवल पे उनको हिम्मत दे सकते हैं। तो वो स्ट्रेंथ बढ़ाने वाला भी मैंने मेडिटेशन बनाया हुआ है, स्ट्रेंथ मेडिटेशन है फॉर योर पार्टनर, ठीक है। स्ट्रेंथ मेडिटेशन होता है, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। उनकी स्ट्रेंथ हम कैसे बढ़ा सकते हैं, हाउ इज़ पॉसिबल आपको लग सकता है, but is possible, everything is possible in this journey. मुझे मुझे गाइडेंस मिला था universe की तरफ से, तो मैंने भी वो बहुत पहले से वो बनाना था और मैंने बना दिया है ऑलरेडी, ठीक है। बनाने का तो बहुत पहले से आया, लेकिन बना तो है, बन गया है वो, एट लास्ट बन जाता है वो, universe की तरफ से ही बन गया। तो ये दो चीज़ें आपको इस बीच में बहुत ज़रूरी है जो करनी है, ठीक है। जो ऑलरेडी मैरिज सिचुएशन में है और जो लोग अनमैरिड सिचुएशन में भी और मैरिज होने वाला ऐसा जो जिनका चल रहा है, जिनके DM का, तो उनको भी सोल लेवल पे माफ़ी मांगनी है, क्योंकि अगर वो उनके कार्मिक हैं तो आपके भी कार्मिक है वो, ठीक है। आप अगर फिर भी आपने माफ़ी मांगी और फिर भी अगर उनका मैरिज हो जाता तो उनके उनका उनके कर्मास बहुत बड़े होंगे डेफिनेटली, लेकिन आप प्रॉपरली करोगे, माफ़ी मांगोगे, डेफिनेटली जल्दी सॉल्यूशन मिल जाता है उन चीज़ों का, है ना।